बुट मॉनिंग तो रिसेट की ना बहुत स्टूड़न्स मेरे पास आते हैं और डिफेंट ताइप के स्टूड़न्स मेरे पास आते हैं उफपोर्स वर करें पॉंसलिंग जो लोग ओपन हैं की चालने के लिए कि बच्चे का इंटास्या पैशन क्या है तो किन्फूजन दूर करने के लिए जना मैं आपको यह समझाता हूँ की करियर आप दो तरीके से चूज का सकते हैं और मैं हमेशा पैरेंट्स को बताता हूँ और फिर डिबेंड करता है की पैरेंट्स, स्टूडेंट्स, फैमिली बैगरों क्या है और कुछ कोई भी गलतिया सही नहीं है उनको पुरानी लगना चाहिए तो एक मॉडरन फैमिली हैं आई वोसे कि यह लोग अक्सर एफ्लूएंट होते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि जब बच्चे का करियर फैनल कर रहे हो ना तो ठीक है बच्चे लिए करियर बनाना है कल को पैसे भी कमाने है लिए ऐसा कुछ नहीं है कि भई अगर यह फैल हो गया तो बहुत बड़ा नुक्साम हो जाएगा तो पैरेंसार देर तो सपोर दर्केट है जरली इस केसिस में हम प्रॉपर भई सब्सक्राइब टेस्ट लेकर डिसेशन करके हम बच्चे का इंट्रस्ट अप्रिटूड निकालते हैं और उसके हिसाब से फिर मैच करते हैं इंदा मार्केट अपोचुलूटिस अंधर फैनलाइज करियर अकसर दो या तीन फेवर्ट करियर निकलते हैं और उन तीन में से भी एक करियर फैनल किया जाता है लुटिंग अटी वेरियस मैक्रोप्लॉमिक्स से नार्मी एक दूसरे बच्चों के लिए जादा लागू होता है जो कि टेडिशनल माइशेट से जाना चाहते हैं एंजिनियर, डॉक्टर, चार्टर अकांटेंट, लॉयर एक चेल्टर और मैं उनको भी मना नहीं करता है और मैं पहले कुछते तो हूँ, इस पेशली पेडिट से जब उनका फोन आता है कि आप क्या चाहते हैं आप इंट्रस्ट और पेश्चन वाले रूट से जाना चाहते हैं या मार्केट में क्या चल रहा है कुछ रूट से जाना चाहते हैं थोड़ा सा कमजोर हो गया है और वो करियर जो इसे में जनली ऑनलाइन की करेयर से में काफी चल रहे हैं content writing काफी hit है if you know search engine optimization all kind of digital marketing इसे में super hit है mass communication ये field बढ़ती जा रही है and अब उसे typical b.com honors और typical b.com pass की अब उतनी जरूत रही है तोड़ी accounting का बहुत सारा का automated हो चुका है correct तो जो 20 साल पहले होता था कि हम graduation करते थे तो अब बी कॉम पास और वी कॉम honors और उस तरह कोर्सेस बहुत प्रिफर्ड किये जाते थे जब ब्रेडर ब्रेडर कोर्से जगा करते थे तो चीज़ अब चेंज हो गई है तो फिर भी अगर मैं नट शेल में advice करो जो मैं अगर देखिए आपका बच्चा brilliant है मैं हमेशा कहता हूँ ब्रिलियंट कभी कोर by birth होता है by conditioning होता है तो कुछ भी career करेगा successful हो ही जाएगा उसमें बिल्कुल अगर आप interest और passion वाला career दिलाएंगे तो बो success के साथ साथ happy भी रहेगा और enjoy करेगा अपने कादों जिन्दे के बार अफोर्स दूसरी चीज़ बही है कि आपका traditional career है उसके पीछे जाना चाहते हैं लेकिन वाकिया ही अगर मेरे पास कोई बच्चा आता है जो की average है और हर चीज में average है उसका interest और passion भी average है हमने test किया हमने बाते करी और पता चला की यह बच्चा जिसे लेजी है 65-70% टाइप का है बहुत जादा मेहनत नहीं करना चाहता राइफ में ऐसे बच्चों को मैं खुद ही सज़ेश करता हूँ कि आप यह interest और passion को छोड़ चल रहे हैं इसको भी कराते हैं तो आप यह समझ लिजी कि अगर आप एक average student है in terms of IQ कह लिजी है, EQ कह लिजी है, Hard work कह लिजी है, Sincerity कह लिजी है, so actually it is better कि आप उस career को चुल ले जो की market में चल रहा है, right? लेकिन अगर आप के पास कोई talent है, कोई inherent interest or appetite है उस career को चुने तो and family, जो कि आपको मोका दे सकते हैं अपने आपको explore करने का और उस नई creative field में आगे जाने का, हुँ सभी चानते हैं, you must have heard this, ने फरानक्तर शेयर जब 30 यह की हो गया थे, तो कुछ भी नहीं करते हैं and he was still exploring his life and he was able to do that because he is the son of Chavid Akhtar, तो उन लोगों के पास, जिनके पास, जि इसका survival के tension नहीं है, they should generally go with interest and passion, but रोटी कपडा मकान के tension नहीं है, फिर भी बच्चा अगर average ही है और उसका interest and passion भी average ही है, then we should go for the career जो market में चल रहा है, तो यह segregation करना बहुत जरूरी है, यह classification करना बहुत जरूरी है, जब हम अपना ideal career चुण्य की कोशिश कर रही है, तो इन बातों को ध्यान रखेंगे, तो आपका बच्चा भी या student भी successful होगा, happy होगा and we will live a fulfilling life, thank you.